आप सभी लोगों ने एक रिपोर्ट के बारे में ज़रूर सुना होगा, अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक स्वतंत्रता रिपोर्ट 2021 के बारे में। एक बात आप लोगों को बता दूं, इस तरह की रिपोर्टें निकलती हैं जो, और जो संस्था इस तरह की रिपोर्टों को निकालता है उनके बारे में आप लोग ज़रूर पढ़ लिया करिएगा, क्योंकि इनसे आपके क्वेश्चंस हमेशा पूछे जाते हैं, फिर चाहे आपका स्टेट PCS हो या फिर आप देखिए सिविल सर्विस में अभी आपके क्वेश्चंस आते रहते हैं। ठीक है, और आप सभी लोगों को मालूम होना चाहिए कि एक अमेरिकी अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक स्वतंत्रता आयोग है, उसके द्वारा इस रिपोर्ट को जारी किया गया है। इसमें कहा गया है कि इसमें भारत को यानी कि इंडिया को कंट्रीज ऑफ पर्टिकुलर कंसर्न यानी कि चिंता वाले देशों की सूची में रखा गया है। आप समझ सकते हैं। देखिए ये हमारी प्यारी पृथ्वी, इसमें देखेंगे आप लोग ये हमारा प्यारा भारत, और अपने पड़ोसियों को अगर आप चाहें तो देख लीजिए, श्रीलंका हो गया, बांग्लादेश, म्यांमार, भूटान, नेपाल, चाइना, पाकिस्तान, अफगानिस्तान। भले आप लोग एक बात समझ सकते हैं कि हमारे पड़ोसियों से हमारे यहाँ लोगों की स्थिति अच्छी है, फिर चाहे किसी भी धर्म के लोगों को ले लीजिए आप लोग। आप सभी लोगों को मालूम होगा कि हमारे यहाँ विभिन्न धार्मिक प्रवृत्ति के लोग रहते हैं। आप जानते हैं विभिन्न समुदाय, विभिन्न भाषाएं बोलने वाले लोग भी रहते हैं। हम सभी लोग एक होकर रहते हैं। आप समझिए, फिर चाहे मुस्लिम हो, हमारे देश में मुस्लिम मिल जाएंगे। हमारे देश में आप देखेंगे हिंदू, सिख, जैन, ईसाई, बुद्ध, सभी लोग मिलेंगे। आप समझ रहे हैं। और आप समझिए कि हमारे यहाँ जितनी स्वतंत्रता दी गई है सभी को, आप समझ सकते हैं कि कहीं और देश में इतनी स्वतंत्रता हमारे पड़ोसियों में तो आपको देखने को नहीं मिलेगी। पाकिस्तान में आप जानते हैं कि क्या हिंदुओं का क्या हाल है, आप चाइना में जानते हैं कि मुस्लिमों का क्या हाल है। अगर हमारे यहाँ कुछ प्रॉब्लम है थोड़ी बहुत, तो ये हमारे कुछ नेताओं के बयानों की वजह से या अपनी राजनीतिक रोटियां सेंकने की वजह से इस तरह की अगर किसी सूची में हमारे भारत को शामिल किया जाता है तो उन्हीं की वजह से किया जाता है। वरना आप सोचिए हमारे हम लोग बहुत, आप इतिहास में जाके देखिए आप लोग, तभी से हम लोग एक होकर रह रहे हैं। एक कहावत आप लोगों ने सुनी होगी कि को एक मतलब कदम कदम पर पानी बदले और कोस पर बदले, हर कोस पर बदले भाषा। यानी कि आप समझिए विभिन्न भाषाएं बोलते हैं हम लोग, फिर भी एक हैं हम लोग सभी। सम, हमें भले ही आपके प्रधानमंत्री पर भरोसा ना हो अपने, लेकिन आप समझिए कि हमें सब लोगों को भीमराव अंबेडकर साहब के द्वारा बनाए गए संविधान पर जरूर भरोसा होता है, हमें सुप्रीम कोर्ट पर जरूर भरोसा होता है। तो आप समझ सकते हैं। देखिए अमेरिका की बात करें तो आप यहाँ से जाएंगे तो आप देखिए ये है अमेरिका, कहाँ है? ये है आपका संयुक्त राज्य अमेरिका। इसी की बात कर रहा हूँ, यही है, यही संस्था अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक स्वतंत्रता रिपोर्ट जो जारी करती है ना, अमेरिकी अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक स्वतंत्रता आयोग, यही आपको देखने को मिलेगा। इस रिपोर्ट में क्या कहा गया है? इस रिपोर्ट में इसने कहा है कि अमेरिकी अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक स्वतंत्रता आयोग की वर्ष 2021 की यानी कि 2021 की वार्षिक रिपोर्ट में भारत को दूसरे वर्ष भी यानी कि 2020 में भी धार्मिक स्वतंत्रता का सर्वाधिक उल्लंघन करने के लिए कंट्रीज ऑफ पर्टिकुलर कंसर्न प्रमुख चिंता वाले देशों की श्रेणी में सूचीबद्ध किया गया है। यानी कि हमारे यहाँ एक तरह से आप कहिए कि लोगों की धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाया जा रहा है, या आप कह सकते हैं कि धार्मिक स्वतंत्रता का उल्लंघन किया जा रहा है हमारे देश में। इस रिपोर्ट का कहने का मतलब यही है। आप समझिए कि हमारी तुलना पाकिस्तान से की जा रही है, चाइना से की जा रही है। इससे पूर्व आप देखेंगे अमेरिकी विदेश विभाग ने वर्ष 2020 की मानव मानवाधिकार रिपोर्ट में भारत में कई मानवाधिकार मुद्दों की ओर ध्यान आकर्षित किया था, जिनमें से आप देखेंगे एक आपका जम्मू कश्मीर है, एक आपने देखा है कि जो नागरिकता वाला है, इसके कारण भी आप देखेंगे, ठीक है। उसके बाद आप देखेंगे आगे, अगर हम अमेरिकी अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक स्वतंत्रता आयोग के बारे में बात करें, जिसे आप लोग USCIRF के बारे में, अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ अंठानवे के तहत स्थापित एक स्वतंत्र द्विदलीय अमेरिकी संघीय आयोग है और UNCIRF अंतर्राष्ट्रीय मानकों के आधार पर वैश्विक स्तर पर धार्मिक स्वतंत्रता के उल्लंघन की निगरानी करता है। यह अमेरिकी प्रशासन के लिए एक सलाहकार निकाय भी है। UNCIRF की 2021 की रिपोर्ट के रिपोर्ट कैलेंडर वर्ष 2020 के दौरान 26 देशों में धार्मिक स्वतंत्रता के उल्लंघन और प्रगति का आकलन करती है तथा अमेरिकी नीति के लिए स्वतंत्र सिफारिशें करती है। इसका मुख्यालय आप देखेंगे वॉशिंगटन डीसी में देखने को मिलेगा। इस तरह की संस्थाओं के मुख्यालय भी आप लोग स्थापना कब हुई इन्हें भी आप लोग याद रखिए, इनसे भी कई बार आपके क्वेश्चंस पूछ लेता है, ठीक है। और आपने देखा होगा कि इस रिपोर्ट को हमारे देश के कई लोगों ने नकार भी दिया है। उसने कहा है कि अमेरिका हमारे यहाँ हमारी सरकारों को बदनाम करने की बात कर रहा है। देखिए अब इसमें कितनी सच्चाई है आप भी जानते होंगे थोड़ी बहुत, तो अगर कुछ कमी है तो आप लोग जानते हैं कि किस कारण कमी है, ठीक है। रिपोर्ट में आप देखेंगे कहा गया है कि रिपोर्ट का मुख्य फोकस देशों के दो समूह पर है। यह अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस के अंतर्गत धार्मिक स्वतंत्रता के उल्लंघन के आधार पर देशों को विशेष चिंता वाले देशों तथा विशेष निगरानी सूची में नामित करने के लिए अमेरिकी विदेश विभाग के सचिव को सिफारिश करता है। स्पेशल वॉच लिस्ट सूची में उन देशों को शामिल किया जाता है जिन देशों की सरकारों द्वारा गंभीर रूप से धार्मिक स्वतंत्रता का उल्लंघन किया जाता है, या फिर आप देखेंगे जिन पर ऐसा करने का आरोप है। हालांकि इन देशों में अभी तक सीपीसी सूची में शामिल देशों के स्तर पर धार्मिक स्वतंत्रता का उल्लंघन नहीं किया जा रहा है। हमारे यहाँ अगर आप समझिए, ये सूची में आप लोगों को बता चुका हूँ कि अगर शामिल करने का मेन एक तरह से दो ही पॉइंट हो सकते हैं, एक तो जम्मू कश्मीर वाला, एक आपने देखा है नागरिकता वाले। सीपीसी के रूप में नामित देशों में धार्मिक स्वतंत्रता के गंभीर उल्लंघनों को संबोधित करने के लिए आईआरएफए अमेरिकी विदेश सचिव को विशिष्ट तथा लचीले नीतिगत निर्णय लेने की शक्तियां प्रदान करता है और इसमें प्रतिबंध लगाना और देशों को प्रदान की जाने वाली छूट को समाप्त करना आदि शामिल है। यह रिपोर्ट USCIRF को वैश्विक स्तर पर धार्मिक स्वतंत्रता के उल्लंघन या फिर अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक स्वतंत्रता अधिनियम की निगरानी के लिए अंतर्राष्ट्रीय मानकों का उपयोग करने के लिए आज्ञापित है और अमेरिकी विदेश विभाग को नीतियां बनाने की सिफारिश करता है। USCIRF की नवीनतम सिफारिशों की बात करें तो विशेष चिंता वाले देशों की बात करें तो इसमें आप देखेंगे सीपीसी में सूची में शामिल देश रूस हो गया, सीरिया हो गया, वियतनाम हो गया और भारत हो गया के लिए सिफारिश करता है। एक यानी कि आप समझ सकते हैं कि सीरिया के बारे में आप जानते हैं तो उसी स्थिति में हमें भी रख दिया है। सीपीसी सूची में पहले से ही शामिल देशों और फिर से पदनाम के लिए USCIRF द्वारा अनुशासित बर्मा, चीन, इरिटिया, ईरान, नाइजीरिया, उत्तर कोरिया, पाकिस्तान, सऊदी अरब, सऊदी अरब, तजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और वियतनाम को सीपीसी के रूप में नामित किए जाने की सिफारिश की गई है। और आप समझ सकते हैं कि उत्तर कोरिया को आप लोग जानिए, ईरान को देख लीजिए, चीन को देख लीजिए, म्यांमार को देख लीजिए, यहाँ क्या लोगों की स्थिति है, धार्मिक स्वतंत्रता कितनी है, जग जाहिर है। ठीक है, विशेष निगरानी सूची की बात करें तो USCIRF IRF 2020 में SWL के लिए 15 देशों अफगानिस्तान, अल्जीरिया, अजरबैजान, बहरीन, मध्य अफ्रीकी गणराज्य, क्यूबा, मिस्र, इंडोनेशिया, इराक, कजाकिस्तान, मलेशिया, निकारागुआ, सूडान, तुर्की और उज्बेकिस्तान की सिफारिश करता है। विशेष चिंता का विषय की अगर बात करें तो विशेष चिंता के विषय के रूप में यह सात गैर राष्ट्रीय गतिविधियों पुनः एकीकरण की सिफारिश करता है। Al Shabaab, Boko Haram, Houthis, Tahrir al Sham, Greater Sahara में इस्लामिक स्टेट, जमात नस्र अल इस्लाम बाले मुस्लिमिन और तालिबान। भारत की स्थिति की अगर हम बात करें तो भारत में चिंता संबंधी प्रमुख क्षेत्र की बात करें तो एक को आपको पहले भी बता चुका हूं, नागरिकता संशोधन अधिनियम 2029।
2019, यानी कि 2019 वाला सी ए सी ए सी ए। यह अधिनियम दक्षिण एशियाई देशों के गैर मुस्लिम, यही प्रॉब्लम है, इसमें मुस्लिमों को नहीं जोड़ा गया है। गैर मुस्लिम शरणार्थियों को कुछ विशिष्ट मानदंडों के आधार पर फास्ट ट्रैक नागरिकता प्रदान करने का प्रावधान करता है। इस तरह इस अधिनियम को धार्मिक आधार पर भेदभावपूर्ण माना जा रहा है। दूसरा आप देखेंगे दिल्ली समय, दिल्ली दंगे कुछ समय पहले हुए थे। इस रिपोर्ट में फरवरी 2020 में दिल्ली दंगों के दौरान धार्मिक बहुसंख्यक आबादी द्वारा धार्मिक अल्पसंख्यकों पर किए गए हमलों का भी उल्लेख किया गया है। फिर आप देखेंगे राष्ट्रीय नागरिक रजिस्टर, जिसे आप लोग एनआरसी भी कहते हैं, रिपोर्ट के मुताबिक राष्ट्रीय नागरिक रजिस्टर में कुछ विशिष्ट लोगों को शामिल ना किए जाने के विनाशकारी परिणाम हो सकते हैं, जो कि असम में बनाए जा रहे निरोध शिविरों में से स्पष्ट है। फिर आप देखेंगे धर्मांतरण विरोधी कानून, तो धार्मिक स्वतंत्रता की संवैधानिक सुरक्षा के बावजूद भारत के 28 राज्यों में से अलग-अलग अलग लगभग एक तिहाई राज्यों ने धार्मिक अल्पसंख्यकों को के कथित वर्चस्व से धार्मिक बहुसंख्यकों की रक्षा के लिए धर्मांतरण विरोधी कानून लागू किए हैं, जो देश में धार्मिक स्वतंत्रता पर खतरा उत्पन्न करते हैं। यानी कि आपने देखा होगा कि आपके उत्तर प्रदेश हो, मध्य प्रदेश हो, हरियाणा हो या फिर कर्नाटक हो, इन कई देशों ने, कई राज्यों ने क्या किया है कि आप समझिए कि एक कानून लाया हुआ है। अगर एक जाति का मतलब आप सोचिए एक धर्म का कोई व्यक्ति दूसरे धर्म से शादी करता है तो उसमें कुछ सजा का प्रावधान भी रखा गया है। इस तरह का नियम कोई कानून लाया गया है, ठीक है, धर्मांतरण रोकने के लिए उनका कहना है कि लाया गया है, तो इसकी भी इसमें बात की गई है। फिर आप देखेंगे अल्पसंख्यकों के विरुद्ध दुष्प्रचार और हिंसा में बढ़ोतरी। सोशल मीडिया और अन्य प्रकार के संचार माध्यमों का उपयोग मुस्लिमों, ईसाइयों और दलितों समेत विभिन्न अल्पसंख्यक समुदायों के विरुद्ध नफरत और दुष्प्रचार फैलाने के लिए किया जा रहा है। आपने देखा है गोहत्या जैसे विषय अभी भी नीति निर्माण के केंद्र में बने हुए हैं। उदाहरण के लिए दिसंबर माह में कर्नाटक ने कर्नाटक में मवेशियों के वध के लिए उनकी बिक्री और खरीद तथा उनके परिवहन पर जुर्माने और कारावास की सजा देने हेतु एक पूर्ववर्ती विधेयक में संशोधन किया था। और हमारी रैंकिंग गिरने का या हमें इस श्रेणी में रखने का एक कारण आपका जम्मू कश्मीर में धार्मिक स्वतंत्रता का मसला भी है। मुस्लिम बहुल जम्मू कश्मीर और कश्मीर में आवागमन और शांतिपूर्ण ढंग से एकत्रित होने की स्वतंत्रता पर प्रतिबंधों ने धार्मिक स्वतंत्रता को भी प्रभावित किया है और इन प्रतिबंधों के कारण धार्मिक रूप से महत्वपूर्ण दिवसों के आयोजन और प्रार्थना के लिए एकत्रित होने पर नकारात्मक प्रभाव देखने को मिला है। लगभग 18 महीनों तक इंटरनेट शटडाउन रहा है यहाँ जम्मू कश्मीर में। आप जानते हैं कि 370 हटाई गई थी।
और आपने देखा है कि लद्दाख और जम्मू कश्मीर को दो मतलब भागों में बांट दिया है जम्मू कश्मीर को, ठीक है, जो किसी भी लोकतांत्रिक देशों में लागू किया गया सबसे लंबा नेटवर्क इंटरनेट शटडाउन है। और अन्य संचार प्रतिबंधों ने धार्मिक स्वतंत्रता को सीमित करने में महत्वपूर्ण योगदान दिया है। फिर आप देखेंगे नागरिक समाज के लिए सीमित संसाधन स्थान, सरकारी अधिकारियों द्वारा धार्मिक अल्पसंख्यकों को समेत वकीलों, मीडिया कर्मियों और शिक्षाविदों को हिरासत में लेने की गैर कानूनी गतिविधियों रोकथाम अधिनियम, जिसे आप लोग यू ए पी ए के नाम से भी जानते हैं, इसी तरह के अन्य कानूनों का प्रयोग किया जा रहा है। दिसंबर 2020 में सरकार द्वारा गैर सरकारी संगठनों यानी कि एनजीओज पर और अधिक प्रतिबंध लागू करते हुए विदेशी अंशदान विनियमन अधिनियम 2010 में संशोधन किया गया और जिसके तहत प्रशासनिक खर्चों के लिए विदेशी अंशदान की मात्रा को सीमित किया जाना और सरकार द्वारा नामित Bank में ही खाता शुरू करना आदि शामिल है। ये भी एक कारण जोड़ा गया है। अगर आपसे लिखित परीक्षा में पूछे कि भारत की एक तरह से जो हाल में ही चिंता वाले देशों की श्रेणी में भारत को रखा गया है, अमेरिकी की जो अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक स्वतंत्रता रिपोर्ट में क्या कारण है इसमें रखने की, तो इन सभी पॉइंटों को आप लोग लिख सकते हो वहाँ, ठीक है। अगर हम बात करें USCIRF की सिफारिशों की, तो इसके तहत अमेरिकी प्रशासन को धार्मिक स्वतंत्रता के गंभीर उल्लंघन के मामलों में विशिष्ट भारतीय व्यक्तियों और संस्थाओं पर लक्षित प्रतिबंध लागू करने की सिफारिश की गई है। और आप समझिए इस तरह की भेदभाव आपको अमेरिका में भी देखने को मिलेंगे, समझ रहे हैं आप लोग, काले गोरों का भेदभाव आप देखते रहते हैं। रिपोर्ट में धार्मिक स्वतंत्रता के उल्लंघन की निंदा करने और धार्मिक स्वतंत्रता की वकालत करने वाले धार्मिक संगठनों और मानवाधिकार समूहों का समर्थन करने की बात की गई है। अमेरिकी प्रशासन को क्वाड जैसे विभिन्न द्विपक्षीय और बहुपक्षीय मंचों पर अंतर्विश्वास वार्ताओं और सभी समुदायों के अधिकारों को बढ़ावा देना चाहिए। भारत में आप जानते हैं कि धार्मिक स्वतंत्रता हमारा मौलिक अधिकार है और आप सभी जानते हैं कि भाग तीन में आपको मौलिक अधिकार मिले हुए हैं। और आप सभी लोग ये भी जानते हैं कि अगर आपके अधिकारों का हनन होता है तो आप आर्टिकल बत्तीस के तहत सुप्रीम कोर्ट और आर्टिकल 226 के तहत आप लोग हाई कोर्ट जा सकते हैं और हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट आपके अधिकारों की रक्षा करेगा, ठीक है। भारत, भारतीय संविधान के अनुच्छेद आप देखेंगे 25 से लेकर 28 में धार्मिक स्वतंत्रता को एक मौलिक अधिकार के रूप में उल्लेख किया गया है। अनुच्छेद 25 आप देखते हैं अंतःकरण की स्वतंत्रता एवं धर्म को आबाद रूप से मानने, आचरण करने और प्रचार करने की स्वतंत्रता की बात की गई है। अनुच्छेद 26 कहता है धार्मिक कार्यों के प्रबंधन की स्वतंत्रता की बात करता है। अनुच्छेद आप देखेंगे 27 किसी विशिष्ट धर्म की अभिवृद्धि हेतु करों के संदाय को लेकर स्वतंत्रता देता है। अनुच्छेद 28 कुछ विशिष्ट शैक्षिक संस्थाओं में धार्मिक शिक्षा या फिर धार्मिक उपासना में उपस्थित होने को लेकर स्वतंत्रता की बात करता है। इसके अलावा आप देखेंगे संविधान के अनुच्छेद 29 और 30 में अल्पसंख्यक अल्पसंख्यकों के हितों की सुरक्षा से संबंधित प्रावधान की बात करता है।
तो यही इस रिपोर्ट के आपके कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट हैं, इन्हें ही आप लोग याद रखिए। अगर क्वेश्चन आता है और इस तरह की रिपोर्टों से अक्सर क्वेश्चंस पूछ ले-, लेता है तो आप लोग आराम से उसे सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है।